हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने channel graceful pharma पर। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है, हम बहुत करीब आ गए हैं अपने यूनिट फोर्थ को कंप्लीट करने के लिए। अभी तक आप सभी ने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर जाके इजीली देख सकते हैं। एंड आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने topic introduction to ISO 9000 series of quality system standard and ISO 14000। दोनों के बारे में आज हम स्टडी करेंगे कम्प्लीटली कि ये आखिरकार हमारी होती क्या है। तो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आप सभी ने अपने channel को SUBSCRIBE नहीं किया तो यार जल्दी से channel को SUBSCRIBE करो एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इससे आपको हेल्प मिलेगी, क्योंकि जो भी हमारे लेक्चर आते हैं या जो भी हमारे जीपेट के जैसे। तो अब हम लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ISO 9000। ISO 9000 क्या होता है? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्ड, या हम बोल सकते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये जो ISO 9000 है एंड आपका ISO 14000 है, इन दोनों को हम पहले से ही डिस्कस कर चुके हैं quality assurance में। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, इसका थंबनेल मैंने आपकी स्क्रीन पर शो कर दिया है, ऐसा थंबनेल है इसका। quality assurance की प्लेलिस्ट में जाके आप इजीली चेक कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपको इजीली समझ में आ जाएगा, क्योंकि यार दोनों में सब कुछ सेम ही है, तो मुझे बार-बार अपलोड करने में फालतू में हम टाइम वेस्ट करेंगे, इसलिए मैंने आपको ये वीडियो बनाई जिससे कि आपको पता चल जाए कि हाँ ISO 9000 या ISO 14000, NABL, इन सभी की जो लेक्चर हैं वो हमारे पर पहले से ही अपलोडेड हैं, तो आप वहां से जाके अपने सिलेबस को जल्दी से कवर कर सकते हो। उस वीडियो के अंदर क्या डिस्कस किया कि ISO क्या होता है, ISO 9000 की डेफिनेशन क्या होती है, ओवरव्यू क्या-क्या होते हैं एंड उसके बेनिफिट क्या होते हैं जब हमारे पास ISO 9000 series के सर्टिफिकेट होंगे, तो एलिमेंट कौन-कौन से होते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैंने वहीं डिस्कस की थी। अब हम देखते हैं ISO 14000 में उस वही चीज़ के डेफिनेशन क्या थी, ओवरव्यू क्या था, उसके एलिमेंट क्या थे, बेनिफिट क्या थे, उसके प्रोसेस क्या थी, हमें कैसे हम किसी सर्टिफिकेट को ले सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ डिस्कस की थी। अब बात करते हैं अपने NABL। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर थंबनेल आ चुका होगा, इसका थंबनेल कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके इजीली चेकआउट कर सकते हैं। और इन दोनों की जो लेक्चर वीडियोज़ हैं मैं उन्हें डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाके भी इजीली देख सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं NABL की। NABL का भी वही चीज़ डेफिनेशन बात की थी। इसका डेफिनेशन, इसका फुल फॉर्म होता है national accreditation board for testing and calibrate labs, ठीक है, लेबोरेटरीज हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो लेक्चर है वो भी हम पहले से ही अपने channel पर अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। तो NABL क्या है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है, मतलब किसी दूसरे के थ्रू चलती है, ठीक है। इसके बेनिफिट्स के बारे में हमने स्टार्ट किया था, जैसे कि बेनिफिट के बारे में हमने पढ़ा था, जिसमें ज़्यादातर हमारे जो फाइव नाइन्टी फाइव मार्क्स थे वो हमारे NABL एक्रेडिशन वाले ही थे। और आप रूम में देखना, आपके घर पे जो आर ओ है उस पर एक आईएसओ का सर्टिफिकेट भी लग रहा होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये आईएसओ से सर्टिफिकेट सर्टिफाइड भी होती हैं, ठीक है। एंड NABL में हमने उसके प्रिंसिपल के बारे में, प्रोसीजर के बारे में देखा था कि आखिरकार हमारे जो NABL का प्रोसीजर होता है वो क्या-क्या होता है, कैसे इंस्पेक्शन होता है, कैसे डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म देखी जाती हैं, कैसे ऑडिट किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे बात की थी। तो आई होप आप सभी को आज का जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो है ये अच्छी तरह से समझ में आया होगा कि आखिरकार हमारे जो टॉपिक हैं इनके लेक्चर किस जगह हैं। तो टेंशन ना लेने का, इनकी जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, फिर से बोल देता हूँ। एंड मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में जीएलपी, जो कि हमारा लास्ट लेक्चर होगा, जीएलपी यूनिट फोर्थ का लास्ट लेक्चर होगा हमारा जीएलपी, क्योंकि इसका quality assurance पे भी मैंने नहीं डाला और बल्कि ये quality assurance में था, इसलिए क्योंकि जब टाइम नहीं था। बट अब मैं आपको प्रोवाइड करूंगा कि जीएलपी क्या होता है, कैसे हम जीएलपी के बारे में देखते हैं। ये यूनिट थर्ड है आपका, ये quality assurance की यूनिट थर्ड में आपका जीएलपी, बट industrial pharmacy की यूनिट फोर्थ में आपका जीएलपी, ठीक है। तो आई होप आप सभी को आज का जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो है वो अच्छा लगा होगा। तो जल्दी से channel को SUBSCRIBE कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। अगर कोई क्वेरी हो तो मुझे जल्दी से कमेंट में भी कर देना, ठीक है। सब कुछ कर दिया करो यार, अब क्या बताता ही रहूँ, ठीक है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, stay safe and be happy.